दोस्तों, ये James Clear की बुक Atomic Habits का Part-3 है, जिसकी दो पार्ट्स में अपलोड कर चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ अब तक आपको बुक पसंद आई है। ये पार्ट भी बड़ा पसंद आने वाला है। शुरू करते हैं।
आज के इस पार्ट का टॉपिक है कि गोल्स और सिस्टम में क्या फ़र्क होता है। हम सब अपनी लाइफ में गोल्स बनाते हैं क्योंकि गोल्स के बिना ज़िंदगी बेकार है। लेकिन यहाँ पर James Clear ने बड़ी अलग सी बात कही है। अपने एक्सपीरियंस से वो बताते हैं कि कई सालों से मैं अपनी आदतें अपने गोल्स के हिसाब से डिसाइड करता था, बनाता था। मतलब मुझे कैसे भी अपने गोल्स को अचीव करना था। लेकिन मुझे ताज्जुब होता था इस बात पर कि रिजल्ट्स मेरे सेट किए हुए गोल्स के हिसाब से बहुत ही कम आते थे। क्यों? क्योंकि मैंने सिर्फ गोल्स बनाए, उन गोल्स को पाने के लिए सिस्टम क्रिएट नहीं किया। तो सिस्टम और गोल्स में क्या फ़र्क होता है, यही आज का हमारा टॉपिक है। तो बोलते हैं कि ये बहुत ही सीक्रेट बात है जिसे पहली बार उन्होंने स्टॉक एडम्स से सीखा था, जो कि एक कार्टूनिस्ट थे। उन्होंने बोला कि गोल्स तो आपका रिजल्ट होते हैं, लेकिन सिस्टम जो होता है वो प्रोसेस होती है। वो सिस्टम, वो प्रोसेस आपको आपके रिजल्ट की तरफ लेकर जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक कोच हैं बास्केटबॉल टीम के, तो आपका लक्ष्य होगा, आपका गोल होगा कि आपको चैंपियनशिप जीतनी है। ये आपका गोल है। जबकि आपका सिस्टम क्या है कि कैसे तो प्लेयर्स की भर्ती करोगे, कैसे आप असिस्टेंट कोचों को मैनेज करोगे, कैसे आप प्रैक्टिस कंडक्ट करोगे, ये सब चीज़ें आपका सिस्टम है। दूसरा एग्जाम्पल ये है कि अगर आप एक बिजनेसमैन हो तो आपका गोल क्या होगा? बिजनेस में करोड़ों कमाना। लेकिन आपका सिस्टम क्या होगा? नए नए प्रोडक्ट्स को टेस्ट करना, वर्कर्स पर ध्यान देना, मार्केटिंग स्किल्स वगैरह, ये सब आपका सिस्टम है। तीसरा एग्जाम्पल सुनो, अगर आप एक म्यूजिशियन हो तो म्यूजिशियन का काम क्या होगा? अच्छा म्यूजिक कंपोज करना, ये आपका गोल है। लेकिन सिस्टम क्या है कि आप कितनी बार प्रैक्टिस करते हो, प्रॉब्लम्स आती है तो उनसे कैसे निपटते हो, या फिर आप फीडबैक कैसे लेते हो लोगों से। तो ये फ़र्क होता है गोल और सिस्टम में। अब सवाल ये आता है कि अगर हम अपने गोल्स को छोड़कर सिस्टम पर फोकस करेंगे तो क्या हमें सक्सेस मिलेगी? तो राइटर बोलते हैं हाँ, रिजल्ट्स मिलेंगे, सिस्टम पर फोकस करना। क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी बात बोली है कि किसी भी गेम का मेन गोल होता है कि उस गेम को अच्छे स्कोर के साथ ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन कितनी अजीब बात होगी एज अ प्लेयर अगर हम गेम के दौरान सिर्फ स्कोर बोर्ड को देखें। क्योंकि यहाँ पर राइटर बोलते हैं कि जीतने का सही तरीका तो यही है कि हर दिन हम बेहतर होते जाएं, क्योंकि स्कोर तो अपना ध्यान खुद ही रख लेगा, आपको सिर्फ अपने सिस्टम पर फोकस करना चाहिए। गोल बनाना ज़रूरी है, लेकिन सिस्टम उससे ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि यहाँ पर राइटर बोलते हैं कि गोल सिर्फ आप ही नहीं बनाते, गोल्स तो बहुत सारे लोग बनाते हैं। देखना, हर ओलंपियन, कोई भी ऐसा नहीं होगा, हर ओलंपियन गोल्ड मेडल जीतना चाहता है, हर एस्पिरेंट नौकरी पाना चाहता है, लेकिन सबको तो नहीं मिलते गोल्स। उन्हीं को मिलते हैं जो अपने सिस्टम पर भी वर्क करते हैं, ज़्यादा वर्क करते हैं। चाहता तो हर कोई है, लेकिन मिलता सिर्फ उसे ही है जो सिस्टम पर ध्यान देता है। क्योंकि गोल पाना सिर्फ एक मोमेंट्री चेंज है, एक टेम्प्रेरी सॉल्यूशन। जैसे मान लो आपका कमरा बिखरा हुआ है पूरा का पूरा, और आपने एक दिन गोल बनाया कि इसे साफ करना है।
आपने खुद में एनर्जी भरी और इसे साफ सुथरा चकाचक कर दिया। अब आपके पास एक साफ कमरा है। लेकिन अगर आप अपनी आदतें अभी भी गंदी रखोगे बना के, तो ये तो फिर से गंदा हो जाएगा। कारण साफ है, आप चाहते हो कि रिजल्ट बदले, सिस्टम तो बदला ही नहीं, क्योंकि आपने इस बात पर तो फोकस किया ही नहीं कि कारण क्या रहा है जो ये कमरा गंदा हो गया, बल्कि आपने तो सिर्फ साफ करने पर फोकस रखा। साफ तो हो गया, उसके बाद क्या? गोल सिर्फ आपकी ज़िंदगी का एक पल बदल सकता है। गोल समस्या नहीं है, इसको बदलने से कुछ नहीं होगा, बल्कि सिस्टम को बदलने से ज़िंदगी बदलेगी। क्योंकि आप अगर समस्या को इसके रिजल्ट्स के लेवल पर सॉल्व करोगे तो ये एक टेम्प्रेरी सॉल्यूशन है। परमानेंट सॉल्यूशन के लिए प्रॉब्लम्स को उसको उसके सिस्टम के लेवल पर सुलझाना बहुत ज़रूरी है। इनपुट ठीक कर लो, आउटपुट खुद ही ठीक हो जाएगा। यहाँ पर राइटर ये कहना चाहते हैं। उम्मीद है आपको आज जो राइटर ने कहा समझ में आया होगा। बाकी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट पार्ट में।